हेलो एवरीवन, इस सीरीज़ में आज हमारे पास अगले कवि हैं शैलेश मटियानी जी, जिनकी विभिन्न रचनाओं को हम ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। सबसे पहले इनके जीवन परिचय की ओर जाते हैं तो शैलेश मटियानी जी का जन्म 14 अक्टूबर 1931 को अल्मोड़ा के बाड़ेछीना में हुआ था। इनकी मृत्यु 24 अप्रैल 2001 को हुई। इनके उपनाम हैं श्रमजीवी उपन्यासकार, आंचलिक उपन्यासकार। इनके वास्तविक नाम है रमेश चंद्र सिंह मटियानी। उत्कृष्ट शिक्षण कार्य हेतु शिक्षकों के लिए शैलेश मटियानी पुरस्कार की शुरुआत 2009 में उत्तराखंड सरकार द्वारा की गई थी। शैलेश मटियानी जी ने दो पत्रिकाओं का संपादन किया, एक है विकल्प और दूसरी है जनपक्ष। अब इनके उपन्यासों को हम ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। इनके उपन्यास हैं बोरी वाली से बोरी बंदर, भागे हुए लोग, चंद औरतों का शहर, हौलदार, किस्सा नर्मदा बेन गंगूबाई, रामकली, सावित्री, नागवल्लरी, गोपुली गफोरन, सर्पगंधा, जयमाला, माया सरोवर, सिंधु और गंगा, बावन नदियों का संगम, बर्फ गिर चुकने के बाद, दो बूंद जल, कमीने, मुठभेड़, चिट्ठिर सेन, डेरे वाले, छोटे छोटे पक्षी, कबूतर खाना, एक मूठ सरसों, मुख सरोवर के हंस, आकाश कितना अनंत है, बेला हुई अबेर। अब इन उपन्यासों को हम ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। सबसे पहले हम कहते हैं कि बोरीवाली नामक एक स्थान से दूसरा स्थान है बोरीबंदर। बोरीवाली स्थान से बोरीबंदर जाते हुए कुछ भागे हुए लोग चंद औरतों के शहर में घुस जाते हैं, जहां पर एक हौलदार। अब उन औरतों का नाम हम बताएंगे जिन औरतों के शहर में ये भागे हुए लोग आ गए थे। उनका नाम है गंगूबाई, रामकली, सावित्री, वल्लरी, गोपुली, सर्पगंधा, जयमाला, माया। इन शहरों, इन औरतों के शहर में वो भागे हुए लोग घुस गए थे। यहाँ पर पास में ही सिंधु और गंगा के साथ ही बावन नदियों का संगम था। यहाँ पर जब बर्फ गिर जाती थी, बर्फ गिर चुकने के बाद दो बूंद जल भी दिखाई नहीं देता था।
तब उन औरतों ने डिसाइड किया कि जो भागे हुए लोग हैं, उन कमीनों के साथ यहाँ पर मुठभेड़ की जाएगी और उनको यहाँ पर चित्त कर दिया जाएगा। इस तरह से वह ढेर हो जाएँगे। इसके बाद एक बेला ऐसी आएगी कि हम एक मूठ सरसों हाथ में लेकर छोटे छोटे पक्षी, कबूतर और हंसों को खिलाएँगे और इस अनंत आकाश के नीचे बैठकर आराम से बैठ जाएँगे। अब शैलेश मटियानी जी की कहानियों को भी हम इसी तरह से ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। सबसे पहले हम इनकी कहानियों पर एक नज़र डालते हैं। दो दुखों का एक सुख, हारा हुआ, जंगल में मंगल, पत्थर, महाभोज, प्यास, व्यास, बर्फ़ की चट्टानें, तीसरा सुख, मेरी तैंतीस कहानियाँ दूसरों के लिए, सूखा सागर, भेड़िए और गडरिए, नाच जमुरे नाच। अब हम एक कहानी बनाते हैं कि मुझे दो दुखों की, मुझे दो दुख मिले और मैं हार गया और मैंने डिसाइड किया कि मैं जंगल में मंगल करने जाऊंगा और एक पत्थर के पास महाभोज की व्यवस्था की। इतने में मुझे प्यास लगी तो मैं एक व्यास गुफा में गया। वहाँ पर एक बर्फ़ की चट्टान थी। बर्फ़ की चट्टान के किनारे थोड़ा सा पानी पीकर मुझे तीसरे सुख की अनुभूति हुई और इस सुख को मैंने अपनी तैंतीस कहानियों में लिखा। साथ में ये भी लिखा कि दूसरों के लिए इस सूखी जगह पर यह पानी रखने वाला इंसान कितना महान होगा। और यहाँ पर हमने भेड़िए और गडरियों की तरह नाच किया। इसी त, इसी तरह से हम अब निबंध पढ़ते हैं। कागज़ की नाव, लेखक की संवेदना, कभी कभार, यदा कदा, त्रिज्या, किसके राम कैसे। कागज़ की नाव को देखकर मेरे मन में ख्याल आया कि लेखक की संवेदना भी कभी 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 और यदा कदा सेम ही है, तो कभी कभार यदा कदा कितनी अलग होती है कि वह इस नाव पर राम लिखकर भी बहुत बार इन इन नावों को पानी में छोड़ देता है। इस तरह से बहुत बार एग्ज़ाम्स में कवियों को मिलने वाले सम्मानों के बारे में भी पूछा जाता है, तो हम इनके सभी सम्मानों को सीक्वेंस से याद करेंगे। सबसे पहले हम याद करते हैं कि उन्नीस सौ तिरासी में शैलेश मटियानी जी को फणीश्वर नाथ सम्मान मिला, जो कि बिहार सरकार ने उनको दिया। उन्नीस सौ चौरानवे में कुमाऊं विश्वविद्यालय द्वारा डी लिटरेचर की उपाधि दी गई। उन्नीस सौ निन्यानवे में इनको लोहिया सम्मान दिया गया और सन 2000 में केंद्रीय हिंदी निदेशालय द्वारा राहुल सांकृत्यायन पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया। शैलेश मटियानी पुस्तक संग्रहालय कहाँ है आपसे पूछ सकता है तो आप कहेंगे रामगढ़ में है। बारह मंडल की लोक कथा भी शैलेश मटियानी जी की एक अन्य रचना है। बाल साहित्य में हम ऐसे याद करते हैं कि हमने कुछ चूहिया के दूल्हे बनाए जिनको बिल्ली के बच्चों के पास लेके गए, साथ में रानी गौरैया भी मिट्टी से बनाई, मटियानी से मिट्टी। उसके बाद इनका संयोग करवाया। इस तरह से शैलेश मटियानी जी की सभी रचनाओं को हमने ट्रिक के माध्यम से याद किया। इनकी बहुत सारी रचनाएं होने के कारण कंफ्यूजन हो जाता है कि ये रचना किसकी है, क्योंकि वहाँ पर तो सिर्फ एक रचना लिखी होगी और नीचे चार कवि दिए होंगे। तो इस तरह से अगर हम मटियानी जी की ऐसे कविताएं याद कर लेते हैं या उनकी रचनाएं याद कर लेते हैं तो हम कंफ्यूजन से दूर होंगे। आशा है आपको ये ट्रिक्स समझ में आ रही होंगी। एक दो बार वीडियो को देखिए तो ज़रूर ये आपको याद हो जाएंगी। Thank you.